So hello guys, welcome back again to your YouTube channel Padhai Ka Safar 2.0। So guys finally हम ये वाला वीडियो लेकर आपके लिए आ चुके हैं यहाँ पर, जिसका आपको काफ़ी दिनों से इंतज़ार था। और यहाँ पर अब एकदम सही समय है, क्योंकि यहाँ पर अब nep के हिसाब से यहाँ पर ये फिफ्थ सेमेस्टर चल रहा है। इसके एक सेमेस्टर बाद यहाँ पर जो स्टूडेंट्स अभी फिफ्थ सेम में हैं उन्हें यहाँ पर Pg का डिसीजन लेना है। तो यहाँ पर देखिए आज हम किन किन पॉइंट्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे बात करने वाले हैं। यहाँ पर देखिए nep है जो यहाँ पर कई सारी यूनिवर्सिटीज़ में लागू होता है पूरे देश की। nep यहाँ पर 2020 में आया था, 2020 में इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लागू किया था, जो हर एक यूनिवर्सिटी पे लागू होता है। तो यहाँ पर हर एक यूनिवर्सिटी के लिए बात रहेगी। तो यहाँ पर जो वीडियो का सबसे पहला पॉइंट होगा वो होगा यहाँ पर कि देख सकते हैं आप Ba, Bsc, Bcom यहाँ पर कितने साल का रहने वाला है। सबसे पहले हम इसको जानेंगे। यहीं पर जो हमारा सेकंड पॉइंट रहेगा वो रहेगा क्या फोर्थ सेमेस्टर यहाँ पर जो 4th year है ग्रेजुएशन का उसको करना ज़रूरी है या नहीं। इस तरीके से हम अपना तीसरा पॉइंट जानेंगे कि Pg जो होगा हमारा कितने साल का होगा। इस तरीके से हम सारी जो भी इन्फॉर्मेशन है एक ही वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। तो मेरा नाम अनुराग और आप देख रहे हैं Padhai Ka Safar 2.0। यहाँ पर वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो पहले रूल क्या हुआ करता था nep से पहले, आपको यहाँ पर 3 साल का ug करना रहता था। Ba, BS, Bcom, BBA कोई भी कोर्स हो आपको 3 साल यहाँ पर ug करना रहता था, जो यहाँ पर पहले था nep से पहले, और आपका 2 साल का यहाँ पर उसके बाद Pg होता था। लेकिन अब यहाँ जब से nep लागू हुआ है इस चीज़ को यहाँ पर गवर्नमेंट ने बदल दिया है। अब क्या हुआ है, जो ug हमारा था वो 4 ईयर का हो गया है, ug जो है हमारा 4 ईयर का हो गया है, और वहीं पर जो Pg है, Pg अब सिर्फ 1 ईयर का बचा है। तो अब यहाँ पर क्या चीज़ें चेंज हुई हैं, क्या ug का जो 4th year है वो करना ज़रूरी है या नहीं, इन सारे पॉइंट्स पर हम बात करते हैं। तो सबसे पहले हमने देखिए यहाँ पर क्या बताया था कि Ba, Bsc, Bcom जो है यहाँ पर कितने साल करना है। तो यहाँ पर देखिए जो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ईयर है वो तो आपको यहाँ पर करना है, एकदम कंपलसरी है। फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ईयर है ug का, उसको आपको करना कंपलसरी है, इसमें कोई छूट नहीं है। लेकिन जो आपका 4th year है वो यहाँ पर ऑप्शनल रहेगा। 4th year आपको यहाँ पर अगर आपकी मर्जी है तभी आप करेंगे या फिर नहीं करेंगे। लेकिन देखिए जो 4th year है वो अगर आप ug आगे Pg करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको 4th year यहाँ पर कर लेना चाहिए। लेकिन अगर आप Pg नहीं करना चाहते तो यह पर बिल्कुल इंपॉर्टेंस नहीं रखता है जो आपका 4th year है। 4th year में आपको कौन सी डिग्री मिलेगी और क्या-क्या, किस किस ईयर पे यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें मिलने वाली हैं आपको, इन सारी बात पर हम ही गौर कर लेते हैं। यहाँ पर आगे मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पर अगर आप 1 ईयर करते हैं Ba, Bsc, Bcom second year करते हैं या थर्ड ईयर करते हैं तो आपको यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें मिलने वाली हैं। और आपको मैं एग्जांपल के तौर पर प्रपोज स्ट्रक्चर दिखाता हूँ ug मैथमेटिक्स का। यहाँ से बहुत सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्या हम देखेंगे, देखिए यहाँ पर ईयर दिया हुआ है। सबसे पहले आप अपना ईयर देखिए, यहाँ पर ईयर लिखा हुआ है, यहाँ पर सेम लिखा हुआ है, यहाँ पर मेजर माइनर सब्जेक्ट, तो इससे हमें कोई मतलब नहीं है। आपको ये पॉइंट देखना है कि सर्टिफिकेट अवार्डेड किस ईयर में आपको कौन सा सर्टिफिकेट मिलेगा। तो देखिए सबसे पहले अगर आप ग्रेजुएशन करते हैं और आप किसी कारण से यहाँ पर फर्स्ट ईयर में ही ड्रॉप ले लेते हैं, सिर्फ आप एक साल यहाँ पर यूजी कर पाते हैं, तो आपको यहाँ पर क्या सर्टिफिकेट मिलने वाला है, तो आपको यहाँ पर एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा, जो अवार्ड है आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा कि आपने यहाँ पर यूजी एक साल किया है। और यहाँ पर नेप की एक ख़ास बात ये है कि यहाँ पर री एंट्री जो है आप री एंटर भी कर सकते हैं। अगर आप मान लीजिए आप एक साल करके अगले साल किसी कारण से यहाँ पर एडमिशन नहीं ले पाएँ, अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू नहीं कर पाएँ, तो आप यहाँ पर बाद में आकर भी दोबारा से अपना यूजी स्टार्ट कर सकते हैं। आपको यहाँ पर फर्स्ट ईयर नहीं करना पड़ेगा अगर आप यहाँ पर एक साल यूजी करके छोड़ देते हैं और दोबारा अपनी स्टडीज़ को स्टार्ट करते हैं, तो यहाँ पर आप री एंट्री ले सकते हैं बाद में कभी भी एक दो साल बाद जब भी आप यहाँ पर पढ़ने में सक्षम हो तो आप आकर यहाँ पर फर्स्ट ईयर से अपनी स्टडी स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर एक ख़ास बात है। लेकिन अभी यहाँ पर कई सारी यूनिवर्सिटीज़ इस चीज़ को भी लागू नहीं की है कि यहाँ पर आप री एंट्री ले सकते हैं। तो यहाँ पर कब ये चीज़ लागू होगी ये देखने वाली बात रहेगी। इसी तरीके से अगर आप किसी कारणवश सेकंड, सेकंड ईयर कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको क्या सर्टिफिकेट मिलने वाला है, यहाँ पर आपको डिप्लोमा की डिग्री मिल जाएगी। यहाँ पर अवार्ड आप देख सकते हैं, तो आपको डिप्लोमा दे दिया जाएगा। अगर आप दो साल यूजी करके छोड़ देते हैं तो आपको यहाँ पर डिप्लोमा का जो है अवार्ड दे दिया जाएगा, यानी या फिर एक तरीके से डिप्लोमा की डिग्री दे दी जाएगी। अब इसी तरीके से अगर आप तीन साल करते हैं यूजी, तब आप देखिए थ्री ईयर में आपको क्या चीज़ मिलने वाला है। अगर आप यहाँ पर देखिए थर्ड ईयर तक अपना कंप्लीट कर लेते हैं यूजी तो आपको यहाँ पर डिग्री मिल जाएगी। Bsc की जो डिग्री होती है, जो यहाँ पर Bsc, Ba, Bcom जो भी आप कोर्स कर रहे हैं बीबीए, वहाँ पर आपको उसकी डिग्री मिल जाएगी। यानी आप सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बैठ सकते हैं जहाँ पर यूजी की डिग्री मांगी जाती है। तो आप थर्ड ईयर में भी यहाँ पर अपने आप, आप अपनी स्टडीज़ को ड्रॉप कर सकते हैं। अब ये फोर्थ ईयर जो है यहाँ पर ये ऑप्शनल है, कोई कंपलसरी ईयर नहीं है। अगर आप चाहते हैं तभी आप इसको करना है, लेकिन अगर आप फर्स्ट फोर्थ ईयर कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं Bsc रिसर्च या फिर आपका जो भी कोर्स है बीए रिसर्च या Bcom रिसर्च, तो आपको रिसर्च की जो है डिग्री मिल जाएगी, यानी आप उसके स्पेशलिस्ट माने जाएंगे। तो यहाँ पर फोर्थ ईयर का बस यही खास मतलब रहने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें आपको कई सारे प्रोजेक्ट भी बनाने रहेंगे और रिसर्च का ईयर रहेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं रिसर्च मेथोडोलॉजी भी दिया हुआ है इन मैथमेटिक्स। इसी तरीके से आप किसी और सब्जेक्ट का भी देखेंगे तो वहाँ पर भी ये चीज़ें आपको मिल जाएंगी। तो यहाँ से कुछ चीज़ें क्लियर हो गई हमें कि अगर हम यहाँ पर फर्स्ट ईयर में अपना Bsc, Ba, Bcom छोड़ते हैं तो हमें एक सर्टिफिकेट मिलेगा सिर्फ, और अगर सेकंड ईयर में छोड़ते हैं तो हमें डिप्लोमा की डिग्री मिलेगी, और थर्ड ईयर में छोड़ते हैं तो डिग्री, और अगर फोर्थ ईयर में हम छोड़ते हैं तो हमें रिसर्च की डिग्री दी जाएगी। तो इस तरीके से यहाँ पर ये चार साल का पूरा तो सिस्टम है वो रहने वाला है। अब यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ जो भी स्टूडेंट यहाँ पर अपनी यहाँ पर प्रिपरेशंस करना चाहते हैं गवर्नमेंट एग्जाम्स की, तो उनके लिए तो सजेशन यही रहेगा कि वो थ्री ईयर करके अपना ड्रॉप आउट ले लेंगे। उन्हें 4th year करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उनके पास यहाँ पर यूजी की जो डिग्री है वो मिल जाएगी और वो उसमें बैठ सकते हैं। लेकिन जो स्टूडेंट्स यहाँ पर हायर स्टडीज़ में जाना चाहते हैं, तो अगर वो 4th year कर लेते हैं तो उनका जो Pg रहने वाला है वो सिर्फ एक साल का रहेगा। आपका Pg जो है सिर्फ एक साल का रहेगा। अगर आप यहाँ पर 4th year कर लेते हैं यूजी का, तो आपको Pg सिर्फ एक साल करना रहेगा। कुल मिलाकर चीज़ें वही हैं, बस यहाँ पर Pg का दूसरा साल था उसको एक साल यहाँ पर यूजी में शिफ्ट कर दिया, तो ये कोई ख़ास बात नहीं है। लेकिन अगर आप यहाँ पर यूजी को 3 ईयर पर भी छोड़ देते हैं और आप कुछ सालों बाद अगर Pg करते हैं तो आप यहाँ पर Pg आप 2 साल कर सकते हैं। आपको Pg 2 साल का करना होगा। कुल मिला के आपको Pg यहाँ पर 2 साल करना है अगर आप nep के थ्रू नहीं करेंगे। और अगर nep से आप करते हैं तो आपको सिर्फ Pg एक साल करना पड़ेगा। ये पूरी बात यहाँ पर रहने वाली है। तो इसी तरीके से जो भी स्टूडेंट यहाँ पर तैयारी कर रहे हैं किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की, तो उनको यहाँ पर 4th year करने की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है। लेकिन आप तब भी अगर करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर 4th year कर सकते हैं। यूजी का 4th year research का है तो आपको रिसर्च की डिग्री मिल जाएगी। ऐसे सिर्फ आपको डिग्री मिलेगी यूजी की। अगर आप 4th year भी कर लेते तो आपको रिसर्च की डिग्री मिल जाएगी। तो इसी तरीके से यहाँ पर ये चीज़ें रहने वाली हैं। तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें उम्मीद है कि आपको क्लियर हुई होंगी। और जो स्टूडेंट यहाँ पर आगे हायर स्टडीज़ करना चाहते हैं तो उनके लिए सजेशन ये रहेगा कि वो 4th year ज़रूर करें। और आप एक को एक ख़ास बात और मैं बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर जिनके 75% रहे हैं ओवरऑल ग्रेजुएशन में, वो यहाँ पर डायरेक्ट पीएचडी में एडमिशन भी ले सकते हैं। इस पर अभी यूनिवर्सिटी एक खास यहाँ पर नोटिफिकेशन निकालेगी, तो वो जब वो भी वो चीज़ आएगी तो उसको मैं और अच्छे से एक्सप्लेन करूँगा। लेकिन अभी तक के लिए बस इतना ही है कि यहाँ पर जो यूजी है उसका 4th year compulsory नहीं है, 4th year सिर्फ रिसर्च ईयर है। तो आप अगर चाहें तो आप यहाँ पर अब अपनी स्टडीज़ को छोड़ के अपनी तैयारी कर सकते हैं। एक बार मैं आपको सारी चीज़ें समराइज़ कर देता हूँ। अगर आप यहाँ पर यूजी जो है एक साल करेंगे तो आपको एक सर्टिफिकेट मिल जाएगा। अगर आप यूजी यहाँ पर 2 साल करते हैं तो आपको डिप्लोमा की डिग्री मिल जाएगी। और आप यूजी 3 साल करते हैं तो आपको यहाँ पर जो डिग्री होती है यूजी की वो मिल जाएगी। अगर आप यूजी यहाँ पर 4 साल करते हैं तो आपको रिसर्च की डिग्री दे दी जाएगी। 4th year जो है हमारा ऑप्शनल है, यहाँ पर कंपलसरी नहीं है। जिन्हें यहाँ पर 4th year करना है सिर्फ वही स्टूडेंट्स करेंगे। इसके बाद यहाँ पर बात आती है कि Pg कितना साल का होगा। तो Pg अगर आप यूजी के थ्रू करते हैं, nep के थ्रू यूजी करते हैं तो आपको सिर्फ Pg एक साल करना पड़ेगा। अगर आप यूजी 4 साल कर लेते हैं, अगर आप 4 साल नहीं करते यूजी तो आपको Pg 2 साल करना पड़ेगा। nep में यहाँ पर री एंट्री भी होती है, तो आप यहाँ पर एक साल करके भी अपना यूजी छोड़ सकते हैं और बाद में अगर आप स्टडीज़ को कंटिन्यू कर, करते हैं तो आपको पहला साल नहीं करना पड़ेगा अगर आप एक साल करके यूजी को छोड़ते हैं तो। तो ये थी कुछ खास बातें nep की। तो हम नेक्स्ट वीडियो यहाँ पर कुछ और खास चीज़ें लेकर आएंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिलती रहती हैं। Thank you guys for watching this video.